bihar NDA में सब कुछ ठीक नहीं है। कहने को तो दावे किए जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार की महागठबंधन की सरकार को वो हटा देंगे, महागठबंधन को हरा देंगे, 40 में 40 सीटें जीत लेंगे, दावा किया जा रहा है। लेकिन भाई कैसे जीतोगे सीटें? महागठबंधन को हराने के लिए आपस में एकजुट होना पड़ेगा, मजबूत होना पड़ेगा। महागठबंधन की यानी कि इंडिया गठबंधन की स्थिति देखिए और NDA गठबंधन की स्थिति देखिए। छह दलों का गठबंधन है इंडिया गठबंधन bihar में, जिसे bihar में महागठबंधन के नाम से जाना जाता है। RJD है लालू प्रसाद यादव की पार्टी, नीतीश कुमार की पार्टी Janata Dal United है, कांग्रेस है देश की सबसे पुरानी पार्टी, देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टियां हैं, तीन तीन वामपंथी दल इस सरकार में शामिल हैं। इसके बावजूद आप देखते हैं कितनी मजबूती है, कितनी मुस्तैदी है। अगर किन्हीं मुद्दों पर मतभेद नजर भी आता है तो महागठबंधन यानी कि इंडिया गठबंधन के तमाम दल बैठकर आपस में मामले को सुलझा लेते हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप NDA गठबंधन की स्थिति देख लीजिए, यानी कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की, जिसके नेता केंद्र में नीतीश कुमार है, bihar में कौन नेता है नहीं पता। अब bihar में देखिए चिराग पासवान हैं, हाल ही में NDA में शामिल हुए और कहते हैं कि 40 में से 40 लोकसभा की सीटें जीतेंगे और 40 लोकसभा की सीट जीतने का दावा करने वाले चिराग पासवान एक लोकसभा सीट हाजीपुर के लिए अपने ही चाचा और मोदी सरकार के मंत्री पशुपति कुमार पारस से उलझे हुए हैं। चिराग कहते हैं कि हाजीपुर पर कोई समझौता नहीं होगा और दूसरी तरफ पशुपति कुमार पारस आते कहते हैं हम तो हाजीपुर के सिटिंग एमपी हैं, कोई समझौता नहीं होगा। फोटो आपने देखी होंगी, वीडियो भी देखा होगा, जब दोनों गले मिल रहे थे आपस में, पैर छू रहे थे, आशीर्वाद, गला, सब कुछ हुआ। और इसके बाद भी bihar आने के बाद फिर हाजीपुर की बात शुरू हो जाती है। अब इतना मजबूत महागठबंधन RJD और RJD और, और JDU के एक साथ आ जाने के बाद कुछ बचता भी है क्या bihar की राजनीति में? लड़ाई बहुत दिलचस्प होने वाली थी, लेकिन आपस में जो ये सिर्फ फुटौव्वल है NDA का, इससे लगता है आपको कि नीतीश कुमार जैसे राजनीति के माहिर खिलाड़ी और RJD जैसी बड़ी जनाधार वाली पार्टी चुनाव हार जाएगी इन लोगों से, और ये 40 की 40 लोकसभा सीटें निकाल के ले जाएंगे। केंद्र में सरकार बनानी है, चिराग पासवान को भी चाहिए, क्यों एक सीट पर वो इस तरीके से आ, उन्होंने अपने चाचा को ही चुनौती देने की नीयत कर डाली है। चिराग पासवान तो bihar के लोकप्रिय नेता हैं, चिराग पासवान जहां जाते हैं हजारों की भीड़ उमड़ती है। चिराग के लिए क्या हाजीपुर, क्या जमुई, जीत कर तो पार्लियामेंट ही पहुंचना है, संसद ही पहुंचना है। पशुपति कुमार पारस भी उनके अपने हैं, उनके पिताजी ने ही उनको हाजीपुर से लड़ाया था, अपने जीवन में आपको जमुई भेजा था।
बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट तो जमुई से भी हो सकता है जीतकर, हाजीपुर ही आने की क्या जरूरत है? ये तो बहुत अच्छी बात है कि हाजीपुर में आपके पिताजी ने सेवा की, आपके चाचा जी ने की, आपके एक चचेरे भाई सेवा कर रहे हैं, उधर आपके एक और चाचा रामचंद्र पासवान जी भी सेवा कर चुके हैं, उनके पुत्र प्रिंस राज पासवान भी अभी सेवा कर रहे हैं, आप भी जमुई की करते। लेकिन ये एक सीट के लिए आपस में जिस तरीके से सिर्फ फुटौव्वल की स्थिति है, जिस तरीके से ये लोग आपस में उलझ रहे हैं हाजीपुर हाजीपुर को लेकर के, NDA का मामला बिहार में बहुत कुछ साफ नहीं है, सिर्फ फुटौव्वल तेज है, आपस में इतनी उलझन, इतनी मतभेद। अभी तो देखिए कि जिस तरीके से पार्टियों को मिलाया गया है, जब सीटों का बंटवारा होगा, सीट शेयरिंग होगा, उस वक्त भी आपको नजर आ जाएगा कि स्थिति क्या है। महागठबंधन में लगभग लगभग सब कुछ क्लियर है, कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा, कहां से लड़ेगा, एक आध सीट इधर से उधर किसी का हो जाए तो वो अलग की चीज़ है, लेकिन NDA में सब कुछ साफ नहीं है। और NDA को बिहार में इंडिया महागठबंधन को हराने के लिए अभी नाको चने चबाना पड़ेगा, लेकिन उसके पहले सबको एक मंच पर बैठना पड़ेगा, क्योंकि आप एक गठबंधन में हैं। और एक हाजीपुर की सीट को लेकर के जिस तरीके से NDA को आपस में ये चाचा भतीजा उलझाए हुए हैं, और वैसे में महागठबंधन का तो फायदा होना ही है। वो कहते हैं ना कि घर फूटे जवार लूटे, वही स्थिति हो रही है। घर तो फूटा हुआ है, बाहर वाले मजा लेंगे ही। महागठबंधन इंडिया गठबंधन के लिए अच्छा मौका है। आप क्या सोचते हैं चाचा भतीजे की बिहार वाली इस राजनीतिक सियासी जंग के बारे में? अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। धन्यवाद।